The third level सारांश The third level summary in Hindi. The third level, जिसे जैक फिने ने लिखा है, वास्तविकता के साथ कल्पना करता है। वर्तमान जीवन की कठोर वास्तविकताओं से बचकर निकलना मनुष्य की इच्छा के बारे में भी है। चार्ली, हालाँकि वह इसे स्वीकार नहीं करता है, अतीत में जाना चाहता है क्योंकि वह दुखी है। वह अपनी पत्नी से दुखी है। वास्तव में, वह उतना ही दुखी है जितना वह दुनिया को पाता है जिसमें वह जल्दी, तनाव और युद्ध से भरा रहता है। उनके मनोचिकित्सक मित्र सैम अपने स्टाम्प संग्रह को अतीत में पलायन के रूप में बताते हैं। ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पर केवल दो स्तर थे। हालाँकि, चार्ली ने एक तीसरा पाया। यह संयोग से था। कई बार वह वहाँ खो गया था। वह हमेशा नए द्वार, नए गलियारे और नई सुरंगों की खोज कर रहा था। उन्होंने सोचना शुरू कर दिया था कि ग्रांड सेंट्रल हमेशा एक विशाल वृक्ष की जड़ों की तरह सुरंगों और नए गलियारों को बाहर धकेल रहा था। वहाँ उसने अपना रास्ता खो दिया और खुद को तीसरे स्तर पर पाया। यह स्तर पूरी तरह से अलग और पुराने जमाने का था। लोकोमोटिव, पीतल के चम्मच और नग्न गैसलाइट पिछली शताब्दी के थे। वह अपने सपनों के शहर गल्सबर्ग से भागने की इच्छा रखता था। हालाँकि, वह लगभग गिरफ्तार कर लिया गया था। किराया देने के लिए उसने जो पैसा दिया, वह उन दिनों के इस्तेमाल से अलग था। बुकिंग क्लर्क ने सोचा कि वह धोखा दे रहा है। इस प्रकार चार्ली वर्तमान में भाग गया। उन्होंने फिर कभी तीसरा स्तर नहीं पाया। हालाँकि, उनके मनोचिकित्सक मित्र जो यह नहीं मानते थे कि तीसरे स्तर का अस्तित्व था, उन्होंने इसे पाया और अठारह सौ चौरानवे के गैलेसबर्ग में भाग गए। The third level सारांश टू समरी। न्यूयॉर्क में ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के दो स्तर हैं। बहरहाल, चार साल के शहर के निवासी चार्ली ने बातचीत की कि तीसरे स्तर पर मौजूद है। इसके अलावा, वह दावा करता है कि वह वहाँ मौजूद है। इस समस्या के बारे में बात करने के लिए वह एक मनोचिकित्सक मित्र से मिलने जाता है। वह इसे चलने का सपना पूरा करना कहते हैं और चार्ली के मनोविज्ञान को यह कहकर समझाते हैं कि आधुनिक दुनिया भय, असुरक्षा, युद्ध और चिंता से भरी है और हर कोई वास्तविकता से कुछ अस्थायी शरण में भागना चाहता है। उसके लिए स्टाम्प कलेक्शन जैसे शौक इस पलायन का सूचक है। कई बार ग्रांड सेंट्रल स्टेशन चार्ली के लिए एक भूलभुलैया की तरह लगता है। मेट्रो लेते समय पहले वह एक दो बार रास्ता भटक गया था। एक बार उन्होंने रूजवेल्ट होटल की लॉबी में प्रवेश किया, जबकि दूसरी बार वह एक कार्यालय की इमारत में दिखाई दिया जो तीन ब्लॉक दूर थी। हालाँकि, इस बार वह अपना रास्ता खो देता है और कुछ अनोखा होता है। चार्ली ने तीसरे स्तर का दौरा किया। मूक दालान में चार्ली नीचे घूमता रहता है, बाएँ मुड़ता है और नीचे की ओर ढलान लेता है, जब तक कि वह एक वास्तुशिल्प रूप से पुराने स्टेशन को नहीं छू लेता है, जो दो परिचित स्तरों से पूरी तरह से अलग है।
इसके अलावा, कम टिकट काउंटर और ट्रेन गेट्स, एक लकड़ी के सूचना बूथ, खुली लॉ गैस लाइट्स और पीतल की गिट्टियों के साथ यह पुराना छोटा कमरा। यह सब उन्हें 1800 के दशक की वास्तुकला की याद दिलाता है। इसके अलावा, वह लोगों को पुराने आउटफिट में देखता है। जब उन्होंने समाचार पत्र नोटिस द वर्ल्ड में तारीख देखी तो उन्हें 11 जून अठारह सौ चौरानवे दिखाई दिया। जब वह दो टिकट खरीदने की कोशिश करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि उन्हें पुरानी मुद्रा की आवश्यकता है। वह हमेशा अपनी पत्नी लुइसा के साथ गल्सबर्ग की यात्रा करना चाहते थे। उसके सिर में यह एक अद्भुत शहर है, जिसमें बड़े पुराने फ्रेम हाउस, विशाल लॉन और जबरदस्त पेड़ हैं। इस जगह पर सुखद और लंबी गर्मियों की सुबहें हैं और जहां लोगों के पास पर्याप्त समय है। इसलिए अगले दिन दोपहर के भोजन के दौरान वह पुरानी मुद्रा के लिए 300 डॉलर का आदान प्रदान करता है, केवल कुछ 200 तक। इसके अलावा राशि उसे परेशान नहीं करती है क्योंकि वह मानता है कि वहाँ सब कुछ सस्ता होगा। हालांकि वह फिर कभी उस गलियारे को नहीं खोज सका जो उसे तीसरे स्तर तक ले जाता है। जब उसकी पत्नी को इस बारे में पता चला तो उसने उसे देखने से रोकने के लिए कहा। अप्रत्याशित रूप से उसका दोस्त सैम वेना भी गायब हो जाता है और उसकी पत्नी सप्ताहांत में उसकी तलाश करती रहती है। इसके अलावा सैम वह था जिसके बारे में चार्ली ने गैलिसबर्ग के बारे में अपना विचार साझा किया था। चार्ली को अपने दादा से स्टाम्प कलेक्शन का शौक विरासत में मिला और किसी दिन स्टाम्प संग्रह को देखते हुए चार्ली को एक पत्र मिलता है जो पहले नहीं था। इसके अलावा इसमें राष्ट्रपति गारफील्ड की तस्वीर के साथ एक फीका छह सेंटी स्टैम्प पर पोस्टमार्क है। इसके अलावा लिफाफा 18 जुलाई अठारह सौ चौरानवे को गैलिसबर्ग में चार्ली के दादा के रूप में पढ़ा गया और यह चार्ली को संबोधित करता है। पत्र में सैम चार्ली से कहता है कि वह गैलिसबर्ग पहुंच गया है और वह चार्ली और लुइसा को आमंत्रित करता है। स्टाम्प और सिक्का की दुकान पर जाने के बाद उसे पता चलता है कि सैम ने गैलिसबर्ग में अपना व्यवसाय स्थापित करने के लिए पुराने मुद्रा बिलों के लिए 800 डॉलर का आदान प्रदान किया। इसके अलावा सैम चार्ली के मनोचिकित्सक के अलावा और कोई नहीं था। तीसरे स्तर के माध्यम से लेखक आधुनिक दुनिया से शांतिपूर्ण और काफ़ी पुराने समय तक भागना चाहता है।